11 अक्टूबर 1942 को अलहबाद उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे अमिताब हरिवन्च राय शिरिवास्तव बच्चन जिहां अमिताब साहब का नाम अमिताब हरिवन शुराय श्रिवास्तव बच्चन है क्योंकि उनका सरनेम श्रिवास्तव हुआ करता था पर क्योंकि उनके पिताजी हरिवन शुराय शुरिवास्तव जी ने अपना पैन नेम बच्चन इस्तिमाल किया था जब वो कविताएं लिखते थे तो उनका नाम हरिवन शुराय बच्चन हुआ और इसलिए अमिताब साहब का नाम भी हो गया अमिताब हरिवन शराय बच्चन जिने बॉलिवुड में बिग भी और एंगरी यंग मैन के नाम से जाना जाता है बच्चन साहब ने अपने करियर की शुरुवात की थी 1969 में बनी फिल्म म्रणाल सेन की भुवन शोम से इस फिल्म में वो नजर नहीं आए थे बलकि सिर्फ उनकी आवाज आई थी As a voice narrator ये उनकी शुरुवात थी फिल्म इंडस्ट्री में उसके बाद उन्होंने कई फिल्में की जो फ्लॉप रही और उनका नाम अब तक किसी को नहीं पता चला था आखिर कैसे एक गुणनाम सा ये लड़का स्टार आफ दी मिलेनियम और बॉलिवुट का शेहनशा बन गया ये भी अपने आप में अनोखी कहानी